दोस्तों, आपको अपने Samsung के फ़ोन में कॉल करने पर आपको इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, not registered on network. इस तरीके से आप देख सकते हैं not registered on network, इस तरीके से एरर आ रहा है। आप जब कॉल करते हैं Samsung फ़ोन से तो आपको इसे कैसे ठीक करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, तभी आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। सबसे पहले आप अपने मोबाइल की मेन स्क्रीन पर आ जाइए। मोबाइल की मेन स्क्रीन पे आने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मॉडिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ खींचना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है फ्लाइट मोड। ये देख सकते हैं फ्लाइट मोड, इस पे आपको एक बार टैप करना है। जैसे इस पे आप एक बार टैप करेंगे और यहाँ पे थोड़ा वेट करेंगे आप पाँच से छः सेकंड और फिर से आपको इस पर टैप कर देना है। यहाँ पे इस तरीके से आप टैप करेंगे। अब आप यहाँ थोड़ा रुकेंगे दस सेकंड के लिए और आप कॉल लगाएंगे, आपकी कॉल लग जाएगी, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखो फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे, कनेक्शन करके ऑप्शन दिखेगा पहला ही, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा मोबाइल नेटवर्क, मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आपकी जो सिम है वो यहाँ पे फाइव जी है, फोर जी यहाँ पे जो भी है इस तरीके से यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। एक्सेस पॉइंट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे टू डॉट से थ्री डॉट मिलेंगी, यहाँ पे आपको रीसेट कर देना होगा इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे दो सिम चलाते हैं तो दूसरी सिम पर सेलेक्ट कीजिए और फिर से यहाँ रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। ऑपरेटर पे क्लिक करेंगे, यहाँ ऑटोमेटिक सेट है तो अच्छी बात है, नहीं है तो इसे ऑन कर लीजिए। उसके बाद बैक चले आइए। बैक आने के बाद अब आपको देखो यहाँ पे सर्च करना है। सर्च क्या करना है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इस तरीके से मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको अपनी नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, नंबर एक सिम और नंबर दो सिम, जिससे आपको कॉल लगाने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। यहाँ से सीधा आप यहाँ से रीसेट कर दीजिए, ठीक है, और आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। लास्ट में एक तरीका और है, आप अपने मोबाइल का जो पावर वाला बटन है जिससे मोबाइल स्विच ऑफ करते हैं वो दबाना है और एक बार यहाँ से आप क्या करेंगे, इसे रीस्टार्ट कर देंगे। उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कॉल करके भी। इस तरीके से मैं किसी एक नंबर पर कॉल करता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कॉल भी यहाँ पे लग, ठीक है, इस तरीके से। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट पे ज़रूर बताएं। फिलहाल लेता हूँ इस वीडियो में विदा। जय हिंद।